तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नई वीडियो तो आज की वीडियो में वेबता रही हूँ आपको घर में आप हैंड बैग कैसे बना सकते हैं यह देखिए सुन्दर सा बिल्कुल मार्केट की तरह हैंड बैग है इस तरह से आप अपने लिए गर में बैठ के हैंड बैग बना सकते हैं तो आए शुरू करते हैं हम अपना बैग बनाना तो सबसे पहले आपको फॉर्म शीट लेनी है आपको जिस भी साइज का बैग बनाना है तो आप अपने अकॉर्डिंग फॉर्म शीट ले सकते हैं तो मै मैं अपने साइज के हिसाब से छोटा सा हैंड बैग बना रही हूं तो उस हिसाब से मैं अपस के कटपीस करूँगी यह रही फॉर्म शीट के कटपीस यह है दो उपर और एक नीचे के लिए और दो साइड के लिए और दो चुड़ाई वाले कट ने लेने है तो इसके बाद हमें इसके लिए कपडे की जुरूर्द होगी तो अम इसके हिसाब से कपडा कट करें गार का यह हीं मैं Steеждered का स्थार ने के लिए मैं टू का बना a हाग और तो इस लिए मैं एक यालू कट ले मैं ग्रीं उप आप अपने अकॉर्ढिंग जिस तरह का कपड़ा लेना चाया, रिय प्रिंटेंठेंडी ऊफ़ने हैं लुपने से तरह का कट लिए इसके लिए और नवने गपने फॉसी ने कपड़ा दो करें एक एक पट्टी जोड़ने है दोनों साथ में देखिए पट्टी जोड़ चुकी है इस तरह से हमें मल्टी कलर पट्टिया लगानी है के लिए मेंने कपड़ा काड़ दिया है जो हमने बॉक्सीज वाला कपड़ा बनाया ये हमने फ्रेंट साइड के लिए और प्लेन वाला कपड़ा अंदर की साइड लगाएंगे तो फिर जोड़ते हैं इन सब को तो फ्रेंड्स इस तरह से हमें यह फॉर्मशीट इसके अंदर रख देनी है और जो प्लेन वाला कपड़ा अंदर वाली साइड और बॉक्सिस वाला कपड़ा में फ्रंट साइड में लगाएंगे तो इसमें हम चारो किनारे में अब सिलाई लगाएंगे देखें फ्रेंड्स इस तरह से हमें इसमें चारो तरफ से सिलाई लगा लेनी है यह हमारी अंदर वाली साइड है और यह हमारी फ्रंट साइड है तो हमने चारो साइड से इसमें सिलाई लगा लिए तो अब हमें इसके अंदर से सिलाई लगानी है ताकि यह कपड़ा इसमें अटैच पूरी तरह से हो जाए इस तरह से हमें यह बॉक्सिस को सिलाई से फिट करना है यह देखिए फ्रेंड्स तो इस तरह से हमें यह सारे पीसिस को सिलाई से पैक कर लेना है तो यह देखिए हमने एक पीस कर दिया तो बाकी सब बीस तिरह से कर रहेंगे यह देखिए हमने सारी form sheet में कपड़ा attach कर लिया है अब हम इन दोन को आपस में जोड़ेंगे सारे boxes को तो इसके बाद हमें एक लेना है नीचे वाला इसा तो एक side वाला तो इन दोनों को हम इस तरह से जोड़ेंगे और उपर से सिलाई लगाएंगे कि देखिए एक side का part जोड़ चुका है तो मैंने दूसरे भी विस तरह से जोड़ दिया तो sides हमारी complete है तो अब हमें इसके चड़ाई वाला जो हिसा उसको stitch करना है अबने की अबने की देखिए एके यह क्ट्ला कर तो आर उसने को अब जो यह वाली साइड है इस साइड भी हमें इसी तरह से जॉइंट करना है यह वाला पार्ट तो यह देखिए यह देखिए हमारा बॉक्स जो एबन के त्यार हुचुक है अब हमें इसको पलट देना है यह देखिए फ्रेंट्स पलटने के बाद कुछ इस तरह से यह दिखाई दे रहा है तो अभी हमें इसके उपर जिप भी लगानी है और हैंडल भी लगवाने है तो अभी हमें ऊपर इसको अटेच करना है इसमें तो गाइस यह रहे हो हैंडल पकड़ने के लिए जो होते हैं परस में वह मेने कपड़े से बना दिये हैं अब इनको अटेच करना है यह फ्रेंट वाली साइड है फ्रेंट उपर वाली साइड जो जिसमें जिप लगेगी यह वाली साइड है तो इसको अटेच करेंगे अब अबुद लेकर हम दाव तो बूढ लेगेगां दावा थो बूढ लिवरे कापके यह तो अब आपण दो बारा टाव मशाला घना टाना चरी चैना टाना सोरी खीन टाना चरी लाइड चापथ प्रेंट्स एक साइड का हैंडल हमारा लग चुका है यह देखिए इस तरह से हमें दूसरी साइड भी इसी तरह से हमें लगाना है जो यह वाला हमारा एक फोर्म शीट का पीस बचाता तो इसको हम यहां से जोइंट करेंगे और साथ में अपना हैंडल भी लगाएंगे तो फ्रेंट्स हमने इसमें हैंडल भी लगा लिए यह देखे औल मॉस्थ हमारा बैग तियार है तो अब हम इसमें जिप लगाएंगे जिप लगाने के बाद इसकी फाइनल लुक आपको हम दिखाएंगे फ्रेंट्स यह रही हेंड बैग की फाइनल लुक यह देखिए इसमें जिप्पी हमने स्टिच कर ली यह रही अंदर का हिसा यह है इसकी फाइनल लुक कितना सुंदर बैग है अब भी इस तरह से घर पे फॉर्मशीट से अपने लिए हैंड बैग बना सकते हैं बिल्कुल आसान तरीका है वाइज फ्रेंड बहुत ही इजी स्टेप से हैंड बैग बनाने के तो जो मेरे चैनल पे नहीं हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक कोमेंट एंड शेयर करें थैंक यू